हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, हम आज आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए हैं जो हमारी HP GK सीरीज चली हुई थी। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न हमारे पास आता है कि हरियाणा जो है कि कौन सी दिशा में हिमाचल प्रदेश है? तो हरियाणा के जो है उत्तर में हिमाचल प्रदेश है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, हिमाचल प्रदेश का कौन सा प्रादेशिक मंडल अल्पाइन मंडल के नाम से जाना जाता है? तो बृहत हिमालय। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में कौन सा दर्रा स्थित है? तो कुगती दर्रा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश की पूर्वोत्तर नदी कौन है? तो यंगून। उसके पश्चात नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि बसपा किसकी सहायक नदी है? तो बसपा जो है सतलुज की सहायक नदी है। उसके बाद लाहौल स्पीति तथा किन्नौर की जलवायु किस प्रकार की है? तो अर्ध आर्कटिक। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि तैरते द्वीपों के लिए कौन सी झील प्रसिद्ध है? तो रिवालसर झील। उसके बाद हिमाचल प्रदेश क्षेत्र जल उपलब्ध कराता है, तो वो कौन सा जल किसको उपलब्ध करवाता है? तो गंगा तथा सिंधु घाटी का। उसके पश्चात चूड़धार की चोटी पर स्थित मंदिर है, तो शिव जो शिवा मंदिर है वो चूड़धार की चोटी पर जो है वो स्थित है। तो चूड़धार आपका किन्नौर में पड़ा। उसके पश्चात खरसाली झील कहाँ पर स्थित है? तो खरसाली जो झील है वो चिड़ गांव में पड़ती है। उसके पश्चात स्पैल घाटी कहाँ पर स्थित है या कहाँ पर है? तो रोहडू में है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि रोहाला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो कुल्लू में है। उसके बाद किसने जो है अर्वाचीन जो कुल्लू राज्य की स्थापना की? तो वहिंग मणिपाल ने की। उसके पश्चात नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि आर्यन राजा का मुख्य सलाहकार कौन था? तो ऋषि भारद्वाज।
उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जो कहलूर जो का कौन सा शासक मुगल शासक अकबर का समकालीन था? तो रतन चंद। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि ईस्वी सतारह सौ अड़तालीस में सुजानपुर टीरहा नामक स्थान की स्थापना किसने की? तो उभय चंद ने। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि ईस्वी 1618 में कांगड़ा दुर्ग पर आधिपत्य स्थापित करने जहांगीर द्वारा किसे भेजा गया? तो सूरजमल को। कांगड़ा दुर्ग पर आधिपत्य स्थापित करने के लिए जहांगीर को भेजा गया। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, अर्की नगर किसने बनवाया? तो जो अर्की है वो सभाचंद ने बनवाया है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है, सिरमौर में किस वर्ष पझौता आंदोलन जो है वो हुआ? तो 1942 में। और नेक्स्ट जो हमारे पास प्रश्न आता है वो है कि किस वर्ष हिमालयी रियासत प्रजामंडल गठित हुआ? तो उन्नीस सौ उनतालीस में। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है कि जुब्बल राज्य में बनी प्रतिनिधिक सरकार के मुख्यमंत्री कौन बने? तो भगगल मतलब भगमल सौठा है ये। उसके बाद उन्नीस सौ चौहत्तर में हिमाचल प्रदेश लोक प्रशासन संस्था का कहाँ गठित हुई? तो ये हुई फेयरलांस में। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जो किन्नर है वो क्या है? तो किन्नर जो है पशुचारी जनजाति है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जौड़ है, तो जौड़ जो है वो एक बौद्ध है। तो उसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट जो हमारे पास प्रश्न आता है वो क्या है? तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि वार्षिक लदारचा मेला कहाँ लगता है? तो ये लदारचा मेला जो है किब्बर में लगता है। और उसके बाद आता है कि खसों की डैश डैश पर जीत की खुशी में बूढ़ी दिवाली उत्सव मनाया जाता है। तो खसों की कोलों पर जीत, ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है। उसके बाद आता है तीरगृही गुरुद्वारा कहाँ पर स्थित है? तो पांवटा शाही में ये स्थित है। हिमाचल प्रदेश का बागवानी संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश का बागवानी संग्रहालय जो है वो नवविहार में स्थित है। और उसके बाद नेक्स्ट आता है सेट सी सिट फंड चर्च कहाँ पर है? तो सेट सीट फंड चर्च जो है सोलन में है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास लास्ट, ये जो ही किस वर्ष आयुर्वेदिक कॉलेज पपरोला स्थापित हुआ? तो जो पपरोला आयुर्वेदिक कॉलेज है वो 1978 में स्थापित हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश के दक्षिण में कौन सा राज्य है? तो दक्षिण में हरियाणा राज्य है। और कांगड़ा, बिलासपुर, हमीरपुर, शिमला में से कौन सा जिला शिवालिक पर्वत को स्पर्श नहीं करता? तो शिमला। और उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है कि प्राचीन काल में लोगों में शिवालिक पर्वतमाला किस नाम से जानी जाती थी? तो मानांक पर्वत। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है हिमाचल प्रदेश के निचले पहाड़ी क्षेत्रों में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो पत्थर वाली दोमट्टी के से चिकनी मिट्टी। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि करेरी, गड़ासरू, लामा, खजियार में से कौन सी झील चंबा में है? तो जो हमारी जो करेरी झील है वो हमारी चंबा ज़िले में नहीं आती है। और बाकी जो सभी ज़िले हैं जैसे लामा, खजियार और गड़ासरू, ये सब चंबा में आती हैं तीनों झीलें। कौन सा संभाग अपर्याप्त वर्षा अनुभव करता है? तो अल्पाइन संभाग, जहाँ हमारा कौन सा एरिया आता है? तो लाहौल स्पीति का जो एरिया है, जैसे हमारा स्पीति हो गया सबसे शुष्क क्षेत्र हिमाचल प्रदेश का, तो इसमें जो है अपर्याप्त वर्षा होती है क्योंकि यहाँ जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा समय तक बर्फ़ पड़ी रहती है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है जो पब्बर नदी है उसका उद्गम किस झील से होता है? तो चंद्रनाहन झील जो जिला शिमला में है उससे जो है पब्बर नदी का उद्गम होता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है कहलूर राज्य अब बिलासपुर में है, संस्थापक एक चंदेल राजपूत थे, तो वो थे चंदेल बुंदेलखंड से। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि जो चंबा का राजा चंबा राज्य क्षेत्र में जो तारा गढ़ है, किले का निर्माण किसने करवाया? तो जो तारागढ़ चंबा राज्य में है उसका निर्माण जो है जगत सिंह ने करवाया। कांगड़ा का शासक कौन था जब फिरोज शाह तुगलक ने नगरकोट किले पर जो है जीत लिया था? तो रूपचंद ने। मतलब कांगड़ा का शासक कौन था जब फिरोज तुगलक ने नगरकोट किले को जीत लिया था? तो वो शासक था कांगड़ा का रूपचंद। उसके नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, तो लाहौल स्पीति तथा किन्नौर की जलवायु कैसी है? तो अर्ध आर्कटिक प्रकार की, ठीक है। उसके बाद शिवालिक में किरातों का वो शक्तिशाली राजा कौन बना था जिसने आर्य राजा दिवोदास के विरुद्ध युद्ध लड़ा? तो जो सांबर था वो शिवालिक में किरातों का वो शक्तिशाली राजा था जिसने आर्यों जो राजा थे देवोदास के विरुद्ध युद्ध लड़ा। और नेक्स्ट प्रश्न, वह भवन जो हिमाचल प्रदेश का विधानसभा गृह है बनाया गया था किस वर्ष? तो 1925 में। सिल्ली वन्या जो प्राणी अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ये है सोलन में, और सबसे छोटा हिमाचल प्रदेश का ये वन्यजीव अभयारण्य है, दो किलो प्रति वर्ग किलोमीटर। तो इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल हिमाचल जी के ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को काला कीजिए और साथ में जो बेल आएगी उसको पर भी प्रेस करना है ऑल पर, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट जो हम अगली वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ऑटोमेटिक मिल जाएगी। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।